हेलो गाइस, आज बनाते हैं हम सोया चाप, वो भी बिल्कुल नॉनवेज स्टाइल में। तो बस मैंने पाँच सोया चॉप लिए हैं, उनको बस बॉईल कर लेंगे थोड़ा सा गर्म पानी डाल के और निकालने के बाद ठंडा करके और इस तरह से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा हार्ड ही फ्राई करिएगा इनको। अब ये मैंने चार से पाँच प्याज लिया है, इसको लंबा लंबा स्लाइस में काटा हुआ है। अब इनको हम तेल में डाल देंगे और थोड़ा सा प्याज हमको निकालना है जब ये हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए और बाकी का प्याज ना हम इसको थोड़ा सा हार्डली इसको भूंज लेंगे, कुरकुरा टाइप का जैसा हो जाए। उसी कढ़ाई में फिर हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, तेज पत्ता और दालचीनी, दो खड़ा हुआ लाल मिर्च। आप चाहें तो इसको ना डालें, आप पिसा हुआ भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा सरसों दाना और दो बड़ा इलायची इसको फोड़ के मैंने इस तरह से ले लिया है। आप चार से पाँच टमाटर कट करके डालेंगे और इनको अच्छे से हम पक, पकाते हुए भूंज लेंगे। अब ये हम मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे ठंडा होने के बाद मसाला और उसी में जो हमने प्याज निकाल के रखा था ना, कड़क वाला प्याज, उसको डाल के और पीस लेंगे। अब ये जो हमने सोया चॉप को फ्राई किया हुआ था, उसमें हम डाल रहे हैं दो से तीन चम्मच दही और साथ में डालेंगे थोड़ा सा यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पर गरम मसाला और आप चाहें तो इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर और बस इसको अच्छे से मिला देंगे। अब उसी कढ़ाई में मैंने तेल लिया है, एक तेज पत्ता डालेंगे और जो प्याज हम लोगों ने हल्का भूंज के रखा था ना, उसको डाल देंगे और एक चम्मच यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और साथ में डाल देंगे ये जो हमने मसाला तैयार करके रखा था। अब डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा यहाँ धनिया पाउडर एक चम्मच के समथिंग। बस इसको अच्छे से भूनेंगे, उसमें थोड़ा सा जब भुन जाएगा तो पानी डाल देंगे। पानी में जैसे ही उबाल आएगा तब हम अपना ये जो मिश्रण बना के रखा है हम लोगों ने चाप का दही मिला के उसको डाल देंगे और पानी डाल देंगे। अब डालेंगे यहाँ स्वाद अनुसार नमक। नमक गाइस पहले मत डालिएगा, दही की चीजों में पहले नमक नहीं डालते। बस पानी डालने के बाद दो से चार मिनट पकाएँगे, बस। हम।